चलिए आज पंचवटी के तीसरे पद की हम लोग व्याख्या करते हैं। सबसे पहले एक एक शब्द के अर्थ को देखते हैं, फिर व्याख्या करेंगे। किस वही रहेगा, व्रत माने संकल्प होता है, में वही रहेगा, है वही रहेगा, व्रती माने संकल्प लेने वाला, वीर मतलब बहादुर, यह माने वही, निद्रा माने नींद, का वही रहेगा, यों इस प्रकार त्याग किए है, छोड़ दिए है। राजभोग्य, राजा की तरह भोगने, राजयुग राजा की तरह भोगने के योग्य, योग्य, विपिन माने जंगल, में माने में, बैठा बैठा, आज आज, विराग मतलब वैराग्य, वैराग्य का मतलब होता है घर छोड़ देना, लिए है वैराग्य लिए है, बना वही रहेगा, हुआ वही रहेगा, है वही रहेगा, प्रहरी माने रखवाला या पहरेदार, जिसका वही रहेगा, उस वही रहेगा, कुटीर माने कुटिया, में क्या धन है, जिसकी वही रहेगा, रक्षा वही रहेगा, में वही रहेगा, रत माने लगा हुआ, इसका वही रहेगा, तन माने शरीर, मन वही रहेगा, जीवन वही रहेगा। आइए व्याख्या करके देखते हैं। मैथिलीशरण गुप्त जी लक्ष्मण की विशेषता की व्याख्या करते हुए कहते हैं कि यह, यह वीर, यह वीर किस व्रत को धारण किए हुए है, या यह व्रती बहादुर किस संकल्प को धारण किए हुए है जिसके कारण इसने अपनी निद्रा का त्याग कर दिया है। जो राजा के सुख भोगने के योग्य है वह जंगल में आज वैराग लेकर के बैठा हुआ है। बना हुआ है प्रहरी जिसका, जिसका यह पहरेदार बना हुआ है, जिसका यह रखवाला बना हुआ है, उस कुटी में ऐसा कौन सा अमूल्य धन है जिसकी रक्षा के लिए इसका तन, मन और जीवन लगा हुआ है। चलिए एक बार फिर से देखते हैं। पंचवटी में लक्ष्मण जी कुटिया की पहरेदारी कर रहे हैं और उनकी विशेषता का वर्णन करते हुए मैथिलीशरण गुप्त कहते हैं कि यह, यह संकल्प लेने वाला वीर पुरुष कौन सा ऐसा संकल्प लिए हुए है जिसके कारण इसने अपनी निद्रा का त्याग कर दिया है। जो राजा की तरह सुख भोगने के योग्य है, जंगल में आज वैराग्य लेकर बैठा हुआ है। जिस कुटिया का ये पहरेदार बना हुआ है उस कुटी में ऐसा कौन सा अमूल्य धन है जिसकी रक्षा में इसका तन, मन और जीवन लगा हुआ है। ठीक है, उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। कल हम लोग इसके आगे चौथा पद देखेंगे।